नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Facts for prelims. आज हम पढ़ेंगे GEORISSA MAWSMAIENSIS के बारे में। ये बेसिकली एक स्नेल स्पीशीज है। ये न्यूज में इसलिए आया था, रिसेंटली एक micro snail species named GEORISSA MAWSMAIENSIS has been discovered in Mawsmai cave in Meghalaya. अब ये मॉसमैंसिस नाम कैसे आ गया ये आपको पता होगा। ये बेसिकली मेघालय का मौसमाई केव में से रिसेंटली डिस्कवर हुआ था। The last time ये ग्योरिसा जीनस में एक स्पीशीज इंडिया में 170 साल पहले 1851 में डिस्कवर हुआ था। अब दोस्तों थोड़ा सा डिटेली जानते हैं GEORISSA MAWSMAIENSIS के बारे में। 1851 में और एक स्नेल स्पीशीज डिस्कवर हुआ था जिसको नाम दिया था जियोरिसा सारिटा। अब ये जियोरिसा सारिटा और GEORISSA MAWSMAIENSIS में थोड़ा बहुत डिफरेंसेस है। बेसिकली इनकी जो शेल साइज है, लेंथ है और शेल के अंदर जितने स्पाइरल स्ट्रिएशंस है वो सब में फर्क है। तो बेसिकली जियोरिसा सारिटा में ये जो स्पाइरल स्ट्रिएशंस है ना दोस्तों वो 7 था एंड GEORISSA MAWSMAIENSIS में वो 4 है। तो ये सब डिफरेंसेस है बेसिकली GEORISSA सारिटा एंड GEORISSA MAWSMAIENSIS में। अब इनके हैबिटेट कहाँ कहाँ है? GEORISSA is found in soil और subterranean habitat in lowland tropical forest. Subterranean मतलब दोस्तों basically surface of the earth से नीचे, तो बेसिकली सोइल के अंदर ही आपको मिलेगा, as well as high altitude evergreen forest और on rock surfaces rich in calcium. देखिए जहां कैल्शियम रिच एरिया से उधर आपको सबसे ज्यादा स्नेल स्पीशीज मिलेगा। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन देखिए कहां कहां पे है, Africa, Asia, Pacific area and however they are confined to micro habitats consisting of limestone caves. देखिए कोई भी एरिया में आपको दिखे इसके अंदर एक माइक्रो हैबिटेट होता है जहां इनकी पॉपुलेशन जो है सबसे ज्यादा आपको मिलेगा, जैसे लाइमस्टोन केव्स में, कास्ट लैंडस्केप्स में, form by the dissolution of limestone. तो बेसिकली लाइमस्टोन से जो बना है, केव्स हो गया, जो लैंडस्केप्स हो गया, जहां कैल्शियम रिच एरिया से वहां आपको सबसे ज्यादा स्नेल स्पीशीज मिलेगा। बेसिकली जो GEORISSA स्पीशीज है वो भी आपको उधर ही मिलेगा। इनके ऊपर थ्रेट क्या है? High tourist influx. देखिए जब ये लोग ट्रैकिंग के लिए या फिर फॉरेस्ट के अंदर ऐसे ही ट्रैकिंग वगैरह करते हैं ना, टूरिस्ट जब ज्यादा ही आता है तो आपको पता है ह्यूमन एक्टिविटी की वजह से हर स्पीशीज थ्रेट में है, तो स्नेल के ऊपर भी थ्रेट है। अब दोस्तों फाइनली मौसमाई केव्स के बारे में भी जान लेते हैं। This is also very important. Mawsmai caves का फोटो आप इधर देख सकते हो, ये सिचुएटेड है मौसमाई विलेज में, जो मेघालय के ईस्ट खासी हिल्स डिस्ट्रिक्ट में है। चिरापुंजी जो है the most famous, Cherrapunji से केवल 4 किलोमीटर दूरी पर है मौसमाई केव्स। चिरापुंजी को सोहरा भी बोलते हैं, ये आपको पता ही होगा। The term Mawsmai means oath stone in Khasi language. ठीक है, खासी लैंग्वेज में मौसमाई का मतलब होता है oath stone. Khasi people cave को क्रेम बोलते हैं। This is also important, ध्यान दीजिएगा। क्रेम मतलब खासी लैंग्वेज में केव होता है। And it is located at an altitude of 1195 meters above sea level and is indirectly influenced by the streams of Kynshi River originating from the East Khasi Hills. तो और एक रिवर का नाम मिल गया जो मेघालय में है, ईस्ट खासी हिल से ओरिजिनेट होता है, वो है काइंशी रिवर। अब काइंशी रिवर इनडायरेक्टली इस मौसमाई केव्स को इन्फ्लुएंस करते हैं, मतलब खाइंशी रिवर की जो पानी है डायरेक्टली नहीं पहुंचता होगा, पर इनडायरेक्टली कई सारे स्ट्रीम के थ्रू इसके अंदर पहुंचता होगा। तो ठीक है, तो ध्यान दीजिएगा, Kynshi river, East Khasi Hills, Mawsmai village, Mawsmai caves, Krem जो केव को बोलते हैं, ये सारी चीजें। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको थोड़ा बहुत सीखने को मिला होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.